नमस्कार दोस्तों, आज बात करते हैं हम Paytm के बारे में। ये Paytm एक बहुत ही बड़ी फिनटेक कंपनी है, लेकिन IPO के बाद इनका शेयर 50% गिर चुका है। अभी जो न्यूज़ आई है उसके कारण और गिरावट देखने को मिलने के चांसेस बन चुके हैं। तो चलो बात करते हैं Paytm की बुरी खबरों के बारे में जो कि Paytm को हिला देने वाली है अभी, और उनका फाइनेंस फाइनेंशियल एनालिसिस भी थोड़ा सा देख लेते हैं। तो अभी अभी आरबीआई ने, जो कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है, उन्होंने बैन लगा दिया है Paytm पेमेंट बैंक पे। Paytm ने अभी रिसेंटली बिजनेस पेमेंट सिस्टम में, मतलब बैंकिंग जैसा जो कि स्मॉल फाइनेंस बैंक होता है, उसमें अपना कदम रखा था। और उसके बाद उनके Paytm की सबसे उनके पास बहुत बड़े मिलियंस ऑफ सब्सक्राइबर थे। लेकिन जब आरबीआई ने इन्वेस्टिगेशन अभी चलाया तो उनको थोड़ी सी इरेगुलरिटीज दिखने को मिली और उसके कारण आरबीआई ने लगा दिया है बैन। तो इस बैन के हिसाब से Paytm अभी नए सब्सक्राइबर को ऐड नहीं कर सकता। और ये जो Paytm है अभी फिनटेक कंपनी है, जिस जो कि आरबीआई की बैन की लिस्ट में ऑलमोस्ट सिक्स छः नंबर की कंपनी है। इससे पहले आरबीआई ने बहुत सारे कंपनियों पे भी बैन लगा दिया था जो कि बड़ी-बड़ी कंपनी है, मैं बता देता हूँ आपको। तो पहले क्या था कि RBI reserve bank of India ये सेंट्रल बैंक है, उनके पास बहुत पावर होती है। मतलब दुनिया में जो भी सेंट्रल बैंक है वो बहुत ही पावरफुल होती है और इस तरह से रेगुलेशन वो लगाती है, बैन्स लगा सकती है। लेकिन इंडिया में अभी तक ऐसा था कि गवर्नमेंट का इन्फ्लुएंस के कारण आरबीआई ज़्यादा कुछ करती नहीं थी। लेकिन अभी चीज़ें बदल गई है, अभी पिक्चर्स बदल गया है और अभी आरबीआई भी एक्शन में है। तो उन्होंने कुछ दिनों पहले एचडीएफसी पे भी बैन लगा दिया था। तो एचडीएफसी का जो क्रेडिट होल्डर है, नए क्रेडिट होल्डर नहीं लग, निकाल सकते थे या एचडीएफसी जिस बैन के तहत। और, और आज की न्यूज़ ये भी हो सकती है कि आज ही वो बैन हट गया है एचडीएफसी पे और अभी बैन लग गया है Paytm पे। तो Paytm के लिए बहुत बुरी खबर है और एचडीएफसी बैंक के लिए ये अच्छी खबर है। तो एचडीएफसी बैंक का बैन हट गया है। अभी दूसरा कि जैसे कि फॉरेन कंपनी भी है, मास्टर मास्टर कार्ड था, उसको पे भी बैन लगा दिया था आरबीआई ने, क्योंकि उनका जो लोकल डेटा स्टोरेज का जो पॉलिसी है, मतलब लोकल का डेटा, अपने इंडिया का डेटा इंडिया में ही रहना चाहिए, तो उन्होंने वो कंप्लायंस को फॉलो नहीं किया था, तो उनके भी उस पर भी बैन लगा दिया था। अभी जो और दूसरी foreign company recently Diners Club करके, और इस पे भी बैन लगाया। तो Paytm पे, लेकिन Paytm का इम्पोर्टेंट ये है कि Paytm पे ये दो बार बैन लगा चुकी है आरबीआई, पहले एक दा, एक बार 2018 में और अभी 2022 में। तो ये Paytm के लिए तो अच्छी खबर हो ही नहीं सकती, तो उनके लिए ये बुरा टाइम ऐसे मान कर चलो। दूसरी बात यह है कि जो रिसेंटली न्यूज़ में बहुत चल रही है कि Paytm के जो सीईओ है विजय शेखर शर्मा, उनको हो गई थी अरेस्ट। तो उस अरेस्ट को लेकर बहुत सारा हल्ला मोच हल्ला हो चुका है। लेकिन जब उसका इंस्पेक्शन हुआ तो पता चला कि ये विजय शर्मा भाई अरेस्ट हुए थे एक एक्सीडेंट के बारे में। तो उन हुआ क्या था, उन्होंने किसी को एक्सीडेंट किया, गाड़ी से थोड़ा सा माइनर एक्सीडेंट हुआ और वो भाई वहाँ से भाग गए। जो एक्सीडेंट हुआ उस आदमी का नाम था दीपक, और उन्होंने क्या किया कि नंबर नोट करके रखा और उन्होंने कर दी केस फाइल। उसके जब पुलिस ने उस गाड़ी का इन्वेस्टिगेशन किया तो पता चला कि ये गाड़ी Paytm के कंपनी के नाम पे है, और जब Paytm के यहाँ पे आकर इन्वेस्टिगेशन पड़ा तो पता चला कि ये गाड़ी चला रहे थे विजय शर्मा जी और उन्होंने वहाँ से कल्टी मार ली। तो उसके कारण उनको अरेस्ट हुई और आ, उसके बाद में Paytm ने वो इसका एक्सप्लेनेशन भी दिया, लेकिन ये भी Paytm के लिए बुरी खबर है अभी। लेकिन हम बात करते हैं कि ये जो फिनटेक ये बहुत बड़ा जायंट है, इतना बड़ा कि उन्होंने आप देख सकते हैं उनके बहुत सारे सर्विसेज शुरू हो गए Paytm सर्विसेज में, जैसे कि मनी ट्रांसफ़र होता है, पे आउट्स, बिजनेस का जो है अ, खाता है वो जब शुरू हुई थी तो एक छोटा सा वॉलेट था। उसके बाद उन्होंने बहुत अलग अलग तरीके से सर्विसेज निकाली, जिसमें तरह का हम ज़्यादा से ज़्यादा इसमें यूज़ करते थे उसको कि मूवीज़ की टिकट बुक करने में, ट्रैवल्स के ये करने में। उसके बाद वो Paytm का money system, banking, phone transfer ये लेके आए। उसके बाद उन्होंने अ, अ, बहुत सारे इन्वेस्टिगे इन्वेस्टमेंट की भी टूल्स लेके आए, जिसके तहत हम डिफरेंट म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर सकते थे। तो इस तरह से इनका ये बहुत बड़ा यूनिवर्स बनाया Paytm का। और लेकिन अगर देखा जाए तो इनका प्रॉब्लम यहीं पे हो गया। हम बात करते हैं उस पे कि Paytm का ये जो इतना सारा दिख रहा है ना, तो यही उनका बड़ा प्रॉब्लम है। तो अगर इसकी हिस्ट्री देखा जाए तो Paytm जब लॉन्च हुआ था 2009 से, तो उसके पहले तो उन्होंने 2012 में पेमेंट गेटवे लाया और उसके बाद 2014 में एक पेमेंट वॉलेट करके चल रहा था, जिनके पास हम पैसा डालते थे और उस वॉलेट को कहीं भी यूज कर सकते थे उस तरह से। लेकिन 2015 में उन्होंने टिकटिंग का भी और बिल पेमेंट्स का भी डाल दिया है। उसके बाद उनका फ्लाइट बुकिंग बुकिंग का भी आ गया है, जहाँ पे हम फ्लाइट बुक कर सकते हैं। 2017 में से फास्टैग और जहाँ पे इन्वेस्टमेंट की भी चीज़ें आई, मतलब वहाँ से हम गोल्ड ले सकते हैं। फास्टैग का उनके पास बहुत बड़ा नेटवर्क है। और आगे चल के उन्होंने और सारी चीज़ें इसमें डालने का ट्राई किया और अभी अभी तो रिसेंटली उन्होंने बैंकिंग का भी शुरू किया, जिससे वो क्रेडिट कार्ड भी का इशू कर सकते हैं और इंश्योरेंस भी इशू कर सकते हैं। तो ये सब चीज़ों से ये बिजनेस बहुत बड़ा बन चुका है। लेकिन ये बिजनेस जितना बड़ा दिख रहा है उससे ज़्यादा तो क्रिटिसाइज बिजनेस है। इनका रिसेंटली IPO आया था, बहुत हवा चल रही थी क्योंकि फिनटेक कंपनी के IPO ज़्यादातर नहीं है इंडिया में, तो ये एक बड़ा IPO था जिनका बहुत सक्सेसफुल आया, लेकिन उसके बाद वो IPO शेयर्स बहुत गिर चुका है। अभी रिसेंटली जब विजय शेखर इनका विजय शर्मा जी का जब सीईओ का इंटरव्यू आया एक यूट्यूब पे, तो उस इंटरव्यू को देखकर इतने सारे क्रिटिसाइज हुआ उनको, मतलब उनका अगर तुम इंटरव्यू देखोगे तो आपको भी शायद थोड़ी सी हँसी आ जाएगी, इतने बड़े कंपनी के सीईओ का इंटरव्यू ऐसे कैसे हो सकता है। लेकिन आप एंटरटेनमेंट बोल के ले सकते हो और वहाँ पे जाके देख सकते हो। मैंने खुद जाके देखा है और उसके बाद मैंने सोचा कि शायद मुझे Paytm से दूर ही रहना चाहिए, क्योंकि मतलब इतने बड़े रिस्पॉन्सिबल बंदे ने जब ऐसी बात करते हैं तो थोड़ा सा ट्रस्ट कम हो जाता है। मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक जरूर दूँगा और आप इस इंटरव्यू को, इस वीडियो को जाकर जरूर देखिए। तो उसमें से कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं कि देखो तुम, एक बंदे ने पूछा कि आम, आ, जो उनको शर्मा जी को पूछा कि when you will turn to be profitable, क्योंकि ये कंपनी लॉस में चल रही है तो आप कब प्रॉफिट कमाना शुरू कर दिया। <laughs> तो विजय जी ने उनको बोल दिया कि बाय मेकिंग मोर मनी। तो ये थोड़ा सा फनी टाइप का क्वेश्चन था, उनको शायद कुछ और कहना होगा लेकिन आ, बोलते समय वो कुछ और कह गए। और दूसरी बात, उनकी जो बोलने की टोन थी और उनका जो कैजुअल नेचर था, बहुत ही हंस हंस के मतलब ऐसे उन्होंने रिएक्ट किया कि चलो मैं तो बहुत बड़े कंपनी का सीईओ, तुम सबको बात आ, क्या समझता है, मुझे सब पता है, इस तरह कैसे। तो उसके बाद ये जब लाइव हुआ उसके बाद ही उनका शेयर्स बहुत ज़्यादा गिरा। मतलब छोटी सी चीज़ बहुत बड़ा इम्पैक्ट ला सकती है। और दूसरी बात, हमको पब्लिकली जब भी हम वो बात करते हैं तब थोड़ा सा सोच समझकर मैच्योर होके बात करने की बहुत ज़रूरत होती है। तो ये इंटरव्यू डिस्क्रिप्शन में लिंक होगी और इसको तुम जरूर देखना। तो ये था उनके अपने Paytm के बारे में चीज़ों के। अभी हम बात करते हैं कि इनका फंडामेंटल के बारे में। तो इनका फंडामेंटल भी देख लेते हैं हम कि किस तरीके से Paytm का फंडामेंटल है। तो अभी ये जो कंपनी है ये इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में आती है क्योंकि ये फिनटेक कंपनी है और ई कॉमर्स उनको शुरू में किया था। अभी इनकी जो मार्केट प्राइस है 774 रुपीज़ के आसपास चल रही है। ये एक टाइम पे, एक ज़माने में 1600 के ऊपर भी गए थे, हम वो भी देख लेते हैं। और इनका जो मार्केट कैपिटल है वो अच्छा खासा मार्केट कैपिटल है, 50,000 करोड़ का मार्केट कैपिटल है, बहुत बड़ा का मार्केट कैपिटल है। अर्निंग पर शेयर अभी निगेटिव चल रहा है क्योंकि ये जो कंपनी अभी तो प्रॉफिट कमा नहीं रही ना, माइनस ट्वेंटी सिक्स का इनका अर्निंग पर शेयर है। और इनकी जो फेस वैल्यू है एक एक है। अभी हम देखते हैं इनका शेयर के बारे में। तो ये मैंने बताया था कि इसका शेयर हाई पे था जब IPO रिसेंटली लॉन्च हुआ, उसके बाद ऑलमोस्ट अठारह सौ रुपये तक था, एटीन हंड्रेड तक, और वहाँ से इनका शेयर्स की गिरावट देखने को मिली, तो वो अभी almost seven hundred and fifty rupees पे। और आज की जो न्यूज़ है, मैं इसके हिसाब से जरूर ये बताऊंगा कि ये शेयर और ज़्यादा गिरेगा। जिस तरह से इनका न्यूज़ में हवा चल रही है, इस तरह से ये शेयर्स गिरने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। इसका मतलब तुम शॉर्ट करो ये नहीं होता, ये नहीं बोल रहा हूँ मैं, लेकिन तुम एज ए इन्वेस्टर करके क्या सोच सकते हो कि मैं जो बोल रहा हूँ उस पर गौर कर सकते हो। इनका जो पी रेशो है तो निगेटिव चल रहा है। इनका जो टोटल डेप्थ है सिक्स हंड्रेड एंड ट्वेल्व करोड़ का इनके ऊपर डेप्थ है। और जो सबसे बड़ा जो पंगा है तो तुम ये देख लो कि फाइनेंशियल, मतलब एक कंपनी अभी तक प्रॉफिट जनरेट नहीं कर पाई, इतनी बड़ी कंपनी इतने सालों से कर रही है और ये बिजनेस बढ़ाते जा रहे हैं, और बिजनेस बढ़ाने के कारण ही उनका जो सबसे बड़ा इश्यू है। मतलब कभी भी अगर तुम ज़्यादा से ज़्यादा बिजनेस के हॉरिजॉन्टली या ज़्यादा से ज़्यादा स्प्रेड करते हो, एक्सपांड करते हो, मतलब एक डायरेक्शन में different different direction too much diversification करते हो, तो तब जाके बहुत सारे बिजनेस में प्रॉब्लम शुरू होना शुरू हो जाता है। मतलब तुम एक के कोर इस पे फोकस करो, उसको अच्छे से बनाओ, प्रॉफिट कमाओ, उसके बाद तुम दूसरे बिजनेस को ध्यान दे रहे हो तो बात चलती है। लेकिन तुम एक ही बारी में सब कुछ करना चाहते हो तो तब जाके ज़्यादा कुछ अच्छा हो नहीं पाता और वही उनका ज़्यादा प्रॉब्लम हो, हो गया है। तो अभी हम अगर इनका फाइनेंशियल देखने का ट्राई करें तो इनका फाइनेंशियल देख लो तुम। ये कंपनी शुरू में बहुत अच्छी सी ग्रो हुई, मतलब और सॉफ्टवेयर कंपनी में होता भी ऐसा है कि इनका टोटल रेवेन्यू 241 करोड़ था 2012 में, और इनका अर्निंग भी चल रहा था तब जाके, मतलब नेट इनकम था 84 करोड़, तो अच्छा खासा इनकम था। उसके बाद इनका थोड़ा सा डाउनग्रेड दिखने को मिला, लेकिन 2015 में इनका बिजनेस बढ़ गया, पर वहाँ पे उनका लॉस होना शुरू किया क्योंकि उन्होंने एक्सपांशन शुरू किया, डिफरेंट डिफरेंट टेक्नोलॉजी में इन्वेस्टमेंट करना शुरू किया, यूजर्स को लाने के लिए बहुत ज़्यादा मार्केटिंग करनी शुरू की, तो उनका मार्केटिंग कॉस्ट भी इतना ज़्यादा है कि तुम सोचोगे कि अरे भाई ये तो बहुत ही बड़ा मार्केटिंग के लिए खर्चा कर रहे हैं और पैसा तो आ नहीं रहा है, तो ऐसी चीज़ें हैं। अ, अभी उनके ये देखो, अभी 2017 के बाद ऑलमोस्ट 18 में ये डबल उनका रेवेन्यू हो गया, लेकिन उनका इनकम भी मतलब डबल लॉस हो गया। उसके बाद इनका या रेवेन्यू तो ज़्यादा बढ़ा नहीं, लेकिन लॉस बढ़ गया। 2020 में लॉस थोड़ा सा कम हो गया, लेकिन अभी भी अच्छा खासा उनके ऊपर लॉस चल रहा है। तो ये company actually money burning company, money churning company, मतलब जिसमें पैसा खा रही है। तो इस तरह से Paytm का ये है। अभी देखते हैं हम इनके रिसेंट न्यूज़ मैंने दिखा दिया आपको कि ये जो चल रही है कि बहुत सारे चीज़ों में उनको अरेस्ट का प्रॉब्लम वो भी एक चल रहा है। तो तो गाइस अभी आपको इस गिरे हुए ये जो शेयर की प्राइस गिरी हुई है ना, तो उसको देखकर लग रहा होगा कि ये अच्छा मौका बन सकता है। फिनटेक कंपनी है और फिनटेक कंपनी की ग्रोथ बहुत ज़्यादा हो सकती है। फिनटेक मतलब फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी कंपनी, और हमारे यहाँ पे फाइनेंशियल की बहुत ही कम कम कंपनीज है फिनटेक जो टेक्नोलॉजी को एक्सपांड कर रही है। लेकिन ये सब पिक्चर्स देखते हुए मुझे तो लगा कि मैं इस कंपनी से दूर ही रहूँगा अभी। जब ये प्रॉफिटेबल बन जाएगी, जब इनका फोकस एक जगह पे शिफ्ट हो जाएगा, तब जाके हम मैं तो इस पे इंटरेस्ट दिखा सकता हूँ। तो अभी के लिए मुझे ऐसा कुछ लगता नहीं है कि आ, ये कंपनी में इन्वेस्ट करना इतनी अच्छी आइडिया है मेरे लिए। तो ये मेरा हिसाब से आप चाहे तो अभी और रिसर्च कर सकते हो, क्योंकि इनकी जो प्राइस है अभी वो अच्छी है, अट्रैक्टिव प्राइस हो सकती है। लेकिन जिस तरह के से कंपनी पैसे को खा रही है, मतलब जिस तरह के से उस तरीके से हो सकता है कुछ दिनों में उनको प्रॉब्लम आना शुरू हो जाए। अ, और सॉफ्टवेयर कंपनी में होता भी ऐसा है कि अगर आपकी टेक्नोलॉजी अच्छी हो और आपको बिजनेस का रेवेन्यू मॉडल तगड़ा हो तो बहुत ज़्यादा ग्रोथ होती है ये, क्योंकि ये प्रोडक्ट कंपनी है। लेकिन अगर आपका बिजनेस मॉडल अच्छी तरह अच्छा नहीं और टू मच डाइवर्सिफिकेशन है और टेक्नोलॉजी थोड़ी सी एज टेक्नोलॉजी से लेकर अगर अपग्रेड नहीं रहे तो दूसरा और कोई स्पेस में एंट्री करके मार्केट शेयर ग्रैब कर लेता है। और वैसे भी तुम आ, खुद को एक क्वेश्चन पूछो कि लास्ट टाइम तुमने Paytm कब यूज़ किया था और उसके बाद तुमने Paytm को छोड़ा होगा तो क्यों छोड़ा होगा, और अभी तुम Paytm को कितना फ्रिक्वेंटली यूज करते हो। तो ये क्वेश्चन का अगर आंसर तुम खुद दे पाओगे तो तुमको पता चलेगा कि Paytm एक ज़माने में बहुत अच्छा काम कर रही थी, हम सब यूज़ कर रहे थे और तब हमारे पास ऑप्शन भी नहीं थे। लेकिन अब इतने सारे ऑप्शन है मार्केट में जो कि फ्रीली अवेलेबल है, बहुत इजीली भी है, तो हम Paytm को ज़्यादा इतना यूज़ नहीं करते। तो इसीलिए अभी अ, मुझे तो इतना अच्छा नहीं लग रहा है। और इनके जो बिजनेस है अभी लोन में, बैंकिंग में, इंश्योरेंस में, गोल्ड में, इन्वेस्टमेंट में, तो ये बहुत सारे सारी जगह पे ट्राई कर रहे हैं, लेकिन उनसे उनको प्रॉब्लम हो सकती है। तो ये था Paytm की इंफॉर्मेशन के बारे में कि जो रिसेंट न्यूज़ है, थोड़ा सा फाइनेंशियल है हमने देख लिया। तो मेरे हिसाब से इस पे मैं तो इन्वेस्ट नहीं करने वाला। आपको अगर करना है तो आप जरूर कीजिए। आपकी जो राय है वो कमेंट में बता दीजिए और मेरे चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कीजिए ताकि हम ऐसे ही वीडियो पे ऐसे ही डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक के साथ बात करते रहेंगे। और जो इन्वेस्टमेंट कर रहे हो सोच समझ कर कीजिए। Happy investing, thank you for watching.